नमस्कार। कक्षा दस एक्सरसाइज सात पॉइंट एक का प्रश्न दस हम करने जा रहे हैं। प्रश्न दस है, x और y में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु xy बिंदुओं तीन छः और माइनस तीन चार से समदूरस्थ हो। तो आइए इसे थोड़ा सा चित्र के हिसाब से देखते हैं। एक बिंदु यहाँ है तीन कोमा छः, ये वाला, और एक बिंदु यहाँ है माइनस तीन कोमा चार। एक बिंदु यहाँ है, ये इन दोनों से समदूरस्थ है, समदूरस्थ यानी बराबर दूरी पर है। इस बिंदु का नाम ले दो ए, इस बिंदु का नाम ले दो बी, इस बिंदु का नाम ले लेते हैं पी, कुछ भी ले सकते हो आप। अब पी ए बराबर होगा पी बी, उस हिसाब से हमें एक्स और वाई के बीच में संबंध ज्ञात करना है। बच्चों संबंध का मतलब यह है कि कोई इक्वेशन बनेगी जिसमें एक्स और वाई होंगे, ठीक है, और नहीं कुछ भी है, कोई फॉर्मूला नहीं है, सिर्फ एक्स और वाई में एक इक्वेशन बन जाएगी, हमने वो दिखानी है। तो आइए देखते हैं। देखिए क्वेश्चन के हिसाब से यह बिंदु इन दोनों से बराबर दूरी पर है, ए और बी से बराबर दूरी पर है पी, इसका मतलब पी ए बराबर होगा पी बी के। तो दूरी सूत्र के अनुसार इस पूरी एक्सरसाइज में केवल और केवल दूरी सूत्र ही प्रयोग हुई है। पी ए रूट अच्छा इसके तो हमने निर्देशांक लिखे ही नहीं, एक्स कोमा वाई। अब दूरी सूत्र क्या कहता है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर, है ना बेटा। तो ये एक्स टू है एक्स, एक्स वन है थ्री, यानी एक्स माइनस थ्री का whole square plus Y two minus Y one, Y minus six का होल स्क्वायर। इसी प्रकार से P B root X two minus X one, X minus X one है माइनस थ्री, तो ये दोनों निशानों को अलग करने के लिए दो माइनस इकट्ठे हो गए, इनको अलग करने के लिए छोटी ब्रैकेट, तो यहाँ पे आ जाएगी फ्लावर ब्रैकेट, इसका square plus Y two minus Y one, Y two है वाई और वाई वन है चार, तो वाई माइनस चार का होल स्क्वायर। इसे हमने हल करना है, लेकिन सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये रूट हटा देते हैं। रूट हटाने का तरीका क्या था बेटा, देखो यहाँ भी पूरी टर्म के ऊपर रूट है, यहाँ भी पूरी रकम के ऊपर रूट है, तो हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे दोनों साइडों को, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, दोनों तरफ वर्ग लेने पर, वर्ग करने पर रूट का स्क्वायर यहाँ भी कट जाएगा और रूट का स्क्वायर यहाँ भी कट जाएगा, बाकी बच गया x माइनस थ्री का होल स्क्वायर। अब ये बनता है a minus b whole square, वो होता है a square minus two a b, two into x two x into three six x, ये आता है ना बच्चों आपको करना, plus b square, b square होता है थ्री का स्क्वायर नाइन। ठीक है, अभी हमने सिर्फ x minus three whole square को हल किया है, बीच में है y, सॉरी प्लस तो प्लस, अब आ गया y minus six whole square, फिर बन गया a minus b whole square, ये होता है a square minus two a b, two into a, a है y, two into y two y into six twelve y, plus b square, b है छः, छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस। ये अभी आपकी इन दोनों को सोल्व करके हमने ये लिखा। ठीक है बच्चों, आगे है बराबर का निशान, बराबर, यहाँ पर भी रूट का वर्ग करने से रूट कट गया, बाकी बच गया x minus into minus plus x plus three का whole square, a plus b whole square, तो a square plus two a b, two into x two x into three six x plus b का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर होता है नाइन। यदि आप मेरे साथ साथ पढ़ेंगे करेंगे तो आपको सब समझ आएगा बेटा, ठीक है। या आप वीडियो को रोककर इसको खुद हल कीजिए, उसके बाद वीडियो चलाकर देखिए जो आपने हल किया वो बिल्कुल सही आया मेरे सा-, मेरे साथ या नहीं। ठीक है बच्चों, ये भी एक तरीका होता है कि आप वीडियो रोककर पहले इस सवाल को आगे हल कर लो, फिर देखो जो आपने हल किया और जो मैंने हल किया उसमें कहाँ अंतर है। प्लस, ये प्लस लिखा, a minus b whole square, वो होता है a square minus two a b, two into a, two into y two y into four eight y plus b square, b है चार, चार का स्क्वायर होता है सोलह। अब बच्चों हम क्या करेंगे, x और y वाली सारी रकमें इस इक्वेशन की लेफ्ट साइड पे ले आएंगे, बिना x वाली सारी रकमें इक्वेशन की राइट साइड पे ले आएंगे। ठीक है बच्चों, तो देखिए लेफ्ट साइड पे है x square minus six x, nine को उधर लेके जाना है, बाद में लेके जाते हैं, प्लस वाई स्क्वायर माइनस बारह वाई, ये पहले से ही लेफ्ट साइड पर थी, एक दो तीन और चार रकमें, छत्तीस उधर जाना है, बाद में लेके जाएंगे। ये एक्स स्क्वायर है, जब ये बराबर से इधर आएगा इसका साइन चेंज होगा ना, ये एक्स स्क्वायर है इधर आके हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, ये प्लस छः एक्स है इधर आके हो जाएगा, इधर मतलब बराबर के इधर माइनस छः एक्स, नौ को यहीं रखना है, वाई स्क्वायर है प्लस का उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस वाई स्क्वायर, माइनस आठ वाई है उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस आठ वाई।
बराबर। अब देखो यहाँ क्या बच गया, एक्स स्क्वायर तो ये चला गया, छः एक्स भी उधर चला गया, नौ यहाँ पर है, वाई स्क्वायर उधर चला गया, माइनस आठ वाई उधर चला गया, सोलह यहाँ पर पहले से है। अब कुछ रकमें एक्स वाई वाली यहाँ बची थी ना, देखो बिना एक्स वाली, ये नौ है, ये कहीं नहीं लिखा था ना अभी, अब ये प्लस नौ है, अब ये उधर जाके हो जाएगा माइनस नौ। आप सोचोगे ये नौ लिखा है, ये नौ तो पहले से है, है ना, ये वाला, ये नौ यहाँ से आया माइनस नौ। इसी प्रकार से वाई स्क्वायर यहीं लिख दिया था, माइनस बारह वाई यहीं लिख दिया था, प्लस छत्तीस बच गया था, इस प्लस छत्तीस को इधर लेके जाओ तो ये हो गया माइनस छत्तीस। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ ये स्टेप अच्छे से समझ आया होगा, ना समझ आया हो वीडियो थोड़ा पीछे ले जाकर दोबारा देख सकते हो। अब होगी काटा पीटी, देखिए कैसे, प्लस एक्स स्क्वायर से ये माइनस एक्स स्क्वायर कट जाएगा, है ना बच्चों, प्लस वाई स्क्वायर से ये माइनस वाई स्क्वायर कट जाएगा। और देखिए कुछ कट सकता है, ये है माइनस छः एक्स, ये भी है माइनस छः एक्स, तो माइनस माइनस नहीं कटेंगे, उल्टे निशान होते तो कटते। माइनस बारह वाई प्लस आठ वाई ये भी नहीं कट सकते। यहाँ पर यदि हम देखें तो प्लस नौ से माइनस नौ कट जाएगा। अब बाकी जो बच गया उसको हम हल कर लेते हैं। क्या बचा देखिए, देखो बच्चों, माइनस छः एक्स और माइनस छः एक्स, माइनस माइनस प्लस, समान पद है ना, इसके साथ भी एक्स है, इसके साथ भी एक्स है, ये आपस में प्लस माइनस हो सकते हैं। माइनस छः माइनस छः, माइनस माइनस प्लस, छः और छः बारह, साथ में है एक्स और माइनस का निशान दोनों के साथ है तो दोनों बारह के साथ भी माइनस का निशान लग जाएगा। इसी प्रकार ये है माइनस बारह वाई और ये है प्लस आठ वाई, तो माइनस प्लस माइनस, क्योंकि एक माइनस का एक प्लस का है, माइनस प्लस माइनस, बारह में से आठ वाई माइनस कर दो, बाकी बच गए चार वाई, साइन बड़ी रकम का, यह है माइनस बारह, यह है प्लस आठ, बारह बड़ा है उसके साथ माइनस का निशान है तो माइनस बराबर। अब देखो लेफ्ट साइड पे ये कट गया, ये हो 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 गया, सब हो गए लेफ्ट साइड पे। राइट साइड पे ये कट गए, बाकी बचा सोलह माइनस छत्तीस, सोलह माइनस छत्तीस प्लस माइनस माइनस छत्तीस में से सोलह माइनस किया बेटा बीस, और साइन बड़ी रकम का माइनस। अब हम क्या कर सकते हैं, देखो ये भी चार के पहाड़े में आता है बारह, चार भी चार के पहाड़े में आता है, बीस भी चार के पहाड़े में आता है। अगर इन सब में से चार कॉमन ले तो वो कट सकता है, और ये भी माइनस का है, ये भी माइनस का है, ये भी माइनस का है, तो माइनस भी कॉमन ले लो, चार भी कॉमन ले लो, बाकी क्या बचा, माइनस बाहर चला गया, बारह को चार से भाग कर दिया, बाकी बच गया तीन एक्स, माइनस बाहर चला गया तो यहाँ बच गया प्लस, चार वाई को चार से भाग कर दिया, चार से चार कट गया, बाकी बच गया वाई बराबर।
माइनस बीस ऐसे ही रहने दो। अगले स्टेप में थ्री एक्स प्लस वाई बराबर माइनस बीस, ये माइनस चार इस ब्रैकेट के साथ गुना हो रहा है, उधर जाएगा तो भाग हो जाएगा। ठीक है बच्चों, माइनस से माइनस कट गया, चार से बीस कट गया, पाँच, चार पाँच बीस। इसका अर्थ है यहाँ बचा तीन एक्स प्लस वाई बराबर यहाँ बचा पाँच। हमें क्या कहा गया था बेटा? X और y में एक संबंध ज्ञात कीजिए। ये है x और y का संबंध। मैंने पहले ही कहा था कि एक इक्वेशन बनेगी, तो ये x और y का संबंध है, तीन एक्स प्लस वाई बराबर पाँच होगा। तो बच्चों हमने देखा कि हमें दिया गया था x और y में संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु एक्स वाई बिंदुओं से समदूरस्थ हो, तो ये बिंदु इन दोनों से समदूरस्थ था, तो पी ए बराबर पी बी, दूरी सूत्र लगाया, जो कटता था हमने सिर्फ उसको आपस में काट दिया, A minus B whole square, A minus B whole square, A plus B whole square, A minus B whole square का फार्मूला लगाया, जो आपस में कटता था उनको काट दिया, माइनस चार को कॉमन लिया और हमारे पास ये संबंध आ गया। आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के बाकी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए और बाकी प्रश्नों को समझिए। धन्यवाद।